चुनाव का माहौल रहता है, कई बार कैसे कहते हैं वितरण करते हैं शराबों का।
BJP गवर्नमेंट क्या रहता है, एडवर्टाइजमेंट ज़्यादा करती है, कुछ भी करता है उसका।
और वन टिक में सब चीज़ें अब अवेलेबल हो जाती है।
घर परिवार टूट रहे हैं, संबंध टूट रहे हैं। द्वापर में दूध मिले, त्रेता में घी, कलयुग में दारू मिले, चुनाव में फूक फूक के पी।
नमस्कार, Lalluram डॉट कॉम के Public Meter में आपका स्वागत है। मैं हूं सत्या राजपूत। तो देख सकते हैं कि चुनाव में जो है शराब का कितना महत्व है, लोग उसको समझ रहे हैं और जो है लोगों को, मतदाताओं को जो लुभाने के लिए शराब का इस्तेमाल हो रहा है, उसको किस तरह से जो है इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। एक बार और सुनते हैं, एक बार फिर से बताइए।
द्वापर में दूध मिले, त्रेता में घी, कलयुग में दारू मिले, फूक फूक के पी।
मतलब चुनाव में खूब बांटा जाता है।
हाँ, चुनाव में दारू खूब बांटा जाता है, जिससे परिवार वगैरह लोग बिगड़े जा रहे हैं। जिससे आजकल के फ्यूचर में जितने भी लोग आ रहे हैं, मतलब पीने खाने वाले लड़ाई झगड़े सब में पड़ रहे हैं, जिससे आज का जनरेशन बहुत ख़राब हो चुका है। मैं चाहता हूँ इसका इस पर कुछ होगा।
अच्छा, लोकतंत्र का सबसे बड़ा त्यौहार चल रहा है यानी लोकसभा का चुनाव, तो क्या लगता है किसे प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं?
प्रधानमंत्री के सिर्फ नरेंद्र मोदी जी ही परफेक्ट हैं, उन, उनसे बेहतर और कोई नहीं है।
छत्तीसगढ़ के कोने कोने में शराब मिल रहा है, तो इसका प्रभाव पड़ेगा क्या? महिलाएं जो हैं
उनका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है। घर परिवार टूट रहे हैं, संबंध टूट रहे हैं, झगड़े लड़ाई बहुत बढ़ चुके हैं। उस चक्कर पे लोग एक दूसरे से वो हो रहे हैं।
तो देखिए किस तरह से लोग जो है जो है एक एक चीज़ों को, परिस्थितियों को जोड़कर जो है बातें करते हैं, बताते हैं, और भी महिलाएं उनसे बात करते हैं। बात कर लें आपसे?
हाँ बताइए।
चुनाव को लेकर बातचीत कर रहे हैं।
मैं चुनाव के बारे में क्या बोलूँगी।
अच्छा, प्रधानमंत्री को जानते हैं देश में ना? पद को जानते हैं ना, प्रधानमंत्री पद।
हाँ। हाँ हाँ।
तो अभी चुनाव हो रहा है, उसमें तय होगा देश का प्रधानमंत्री, तो किसे प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं?
जो अभी है नरेंद्र मोदी, बस उन्हीं को।
उन्हीं को क्यों?
क्यों, बहुत कुछ किए हैं भाई जनता के लिए, बहुत कुछ है। सबसे बड़ी बात तो राम मंदिर का निर्माण कर दिए, वो बड़ी बात है।
अच्छा, राम मंदिर
जी जी जी।
और क्या क्या?
बहुत सारी सुविधाएं किए हैं, अभी महिलाओं के लिए लागू किए हैं, जो एक हज़ार पर मंथ दे रहे हैं, है ना, हमारी बहनों को, वही हमारे लिए बहुत कुछ है।
अच्छा, आपको मिलता है कि नहीं?
हाँ मिलता है।
अच्छा मिलता है
जी। बहुत सारी सुविधा कर दिए हैं नरेंद्र मोदी जी, उनके लिए जितना भी कहें उतना कम है।
अच्छा, जितना कहें कम।
जी जी जी, हम उन्हीं को देखना चाहते हैं मन मुख्यमंत्री पद।
जो है प्रधानमंत्री के पद पे, या फिर ऐसे रोज उठ के देखना चाहते हैं?
नहीं नहीं नहीं, प्रधानमंत्री के पद में देखना चाहते हैं।
आपको क्या लगता है किसे प्रधानमंत्री?
उन्हीं को ही, उन्हीं को ही बनना चाहिए।
क्या कारण है?
बहुत चीज़ सुविधा अब बताई जैसे मेरी बहन वैसे।
अच्छा, छत्तीसगढ़ में जो है शराब को लेकर खूब चर्चा होती है। अभी मैं कुछ साथियों से बात कर रहा था, वो दोहे और छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं आन्हा आहना, तो ये बोलकर बता रहे थे। तो ये शराब बिकता है, उसका कोई असर पड़ेगा क्या चुनाव में?
असर तो है।
असर है। तो इसको सबसे ज़्यादा किसको, मतलब परेशान कौन होता है शराब से?
महिलाएं परेशान होती है। महिलाएं परेशान होती है बस।
कैसे परेशान होती है?
क्यों? देखिए, चुनाव का माहौल रहता है, कई बार कैसे कहते हैं वितरण करते हैं शराबों का, है ना? ये नहीं करना चाहिए। इसमें हमारे प्रधानमंत्री को रोकथाम करना चाहिए कि इस चुनाव के माहौल में शराब का वितरण ना हो, है ना? नहीं होना चाहिए। महिलाएं बहुत परेशान हैं इससे, इसको तो बंद ही कर देना चाहिए। हाँ, चाहे उसको सरकार से फ़ायदा हो रहा है शराब से, चाहे कुछ हो रहा है, पर घर कितना बर्बाद हो रहा है महिलाओं का। अगर इस अगर इस ऑप्शन में अगर चुनाव रखा जाए ना कि शराबबंदी अगर कोई सरकार कर रहा है और उन्हें चुनाव में जिताना है, तो हम लोग तो भाई उन्हीं को जिताएंगे जो शराब बंद करवा दे हमारे लिए। बिल्कुल, हमारे यहाँ कोई पीता नहीं है, फिर भी अन्य जो महिलाएं परेशान हो रही है भाई, वो मेन है शराब।
पीता नहीं है लेकिन दिखता तो है।
हाँ, दिखता है, पर हमारे यहाँ कोई नहीं पीते भाई, कोई भी नहीं पीते।
अच्छी बात है कि आपके घर में कोई नशा करने वाले नहीं।
हमारे यहाँ पंडित परिवार से हम लोग ब्राह्मण हैं, हमारे यहाँ कोई नहीं पीता जी। फिर भी हम लोग चाहते हैं कि हमारे यहाँ शराब जो है भारत में बंद हो जाना चाहिए।
अच्छा, बंद हो जाना चाहिए।
जैसे वृंदावन का क्षेत्र है, वहाँ शराब नहीं है, वैसे ही हमारा इंडिया होना चाहिए, छत्तीसगढ़ खास तौर पे।
अच्छा, तो ये बताइए, आप प्रधानमंत्री के रूप में जो है मोदी को देखना चाहते हैं, congress और अन्य पार्टी का क्यों नहीं, क्या कारण है?
नहीं, हमको पसंद ही नहीं है। देख चुके हैं, राहुल गांधी को देख चुके हैं, पर हमको पसंद नहीं है, नहीं पसंद है बस।
अच्छा, राहुल गांधी क्यों पसंद नहीं है? कुछ तो कारण होगा।
उनका जो काम, उनका ऐसा कोई काम ही नहीं है जो हमको पसंद आए।
याद रहे।
हाँ, याद है जो नरेंद्र मोदी, नहीं वो बोलते हैं वो हमको कभी पसंद ही नहीं आया है।
वो बोलते हैं वो पसंद रहता
जी जी जी, हमको नरेंद्र मोदी ही चाहिए और वही हमारे लिए ठीक है।
जी। तो देखिए, <laughs> नरेंद्र मोदी चाहिए, वही हमारे ठीक है। लोग आ जा रहे हैं, उनसे भी हम बात करते हैं। आ, आप तो भाग नहीं पाएंगे, कैमरे में दिख रहे हैं।
<laughs> बताइए भैया।
आ, देश में चुनाव का माहौल है, प्रधानमंत्री के रूप में किसे देखना चाहते हैं और क्यों?
क्यों नरेंद्र मोदी जी?
नरेंद्र मोदी क्यों, क्या कारण है?
हाँ, क्योंकि अब वही एक चेहरा दिख रहे हैं केंद्र में, और बाकी तो
अच्छा, बाकी चेहरा क्यों नहीं लगता?
पता नहीं,
नहीं, कुछ तो कारण होगा।
वो अब पता नहीं क्यों, अब वैसे पार्टी वाले तो नहीं है लेकिन लगते नहीं हैं।
अच्छा, लगते नहीं हैं। तो क्या कारण है मोदी पसंद है, उनके कुछ काम पसंद है कि क्या?
काम भी अच्छे अच्छे हुए हैं उनके दौर में, और अब उतने एनालाइज हम लोग तो किए नहीं हैं, लेकिन लगता है कि वो आम
आम व्यक्ति को क्या फायदा हुआ है मोदी के आने से?
लगता है कि कुछ हो रहा है, ऐसा लगता है, अब लगता है हो रहा है कुछ काम।
अच्छा लगता है। आपको क्या लगता है?
जी, मोदी गवर्नमेंट लगता है।
अच्छा, मोदी गवर्नमेंट ही लग रहा है आपको।
हाँ, जिस हिसाब से उन लोग एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, जिस हिसाब से उन लोग एक्टिविटी कर रहे हैं, उसके हिसाब से मोदी गवर्नमेंट लग रहा है।
अच्छा, आपको आपका उनका हिसाब जो विज्ञापन है, बात हो रही है, उसके हिसाब से लग रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
काम
काम काम तो बरोबर है, दोनों सेम ही काम कर रहे हैं। अ, congress गवर्नमेंट भी काम करता है और BJP भी काम करता है। और BJP गवर्नमेंट क्या रहता है, एडवर्टाइजमेंट ज़्यादा करती है, कुछ भी करता है उसका, जैसे कि राम मंदिर हो गया, ये सब हो गया, पूरा बढ़ा चढ़ा के दुनियादारी, ये सब चीज़ ज़्यादा रहता है। congress गवर्नमेंट उतना एग्जीक्यूट नहीं कर पाता है अपने आप को जो भी कर।
अच्छा ये बताइए तो प्रधानमंत्री के रूप में किसे देखना चाहते
प्रधानमंत्री के रूप में अभी जो मोदी गवर्नमेंट जो है वो अपना सेट कर दिया है, अपना जो अपना जो लेवल है वो सेट कर दिया, तो उसके हिसाब से कोई दूसरा नहीं दिखता है।
अच्छा कोई नहीं दिखता है। मतलब वो उस पद के लिए वही ठीक।
हाँ, उस पद के लिए वही सीख है और वो अपना वो बना दिए है, डेकोरेशन जो बना दिए हैं, बहुत ज़्यादा लेवल में अपने आप को वो दिखा दिया, जैसे फॉरेन फॉरेन में दिखा दिया है और ग्लोबल लीडर टाइप का दिखा दिया है, ये सब चीज़ उसका ज़्यादा है।
हाँ हाँ
इसलिए मेरे को लगता है कि वही है एक ग्लोबल लीडर और विदेश के लोग भी उनको ज़्यादा अप्रिसिएट भी करते हैं जगह जगह से।
मतलब देश का नाम जो है विदेश तक पहुंचा है ऐसा।
हाँ, देश का नाम विदेश तक पहुंचा है और जो विदेशी में जो भारतीय जो रहते थे उन लोग भी इतना ज़्यादा अपने आप को वो गौरव महसूस नहीं करते थे, जो वहाँ पे जा जा के मोदी को जो गवर्नमेंट का अवार्ड मिला है दुनिया भर का, जो हायर सिविलियन अवार्ड जो देते हैं ना, इंक्लूडेड इस्लामिक कंट्री भी उनको बहुत सारा अवार्ड भी दिया है।
जी जी।
अब तो मोदी जी का ऐसा है, समझ जाइए वो है तो सब चीज़ में पॉसिबिलिटी है, संभावना है।
क्या क्या संभावना है?
अब संभावना तो ये समझ हमारे प्रदेश में देखो एक स्लोगन चल रहा है कि मोदी जी है तो गारंटी है, तो मोदी जी है तो ऑफकोर्स गारंटी है हर चीज़ में।
अच्छा कांग्रेसी तो आज सवाल उठा रहे थे एक दो दिन से कि दो करोड़ नौकरी देने की बात हुई थी नहीं मिला पंद्रह पंद्रह लाख रुपए देने की बात हुई थी नहीं मिला। तो जो है चरण दास महंत ने कहा वो तो डिफॉल्टर है ऐसे को छत्तीसगढ़ में डिफॉल्टर बोलते
हम्म हम्म हम्म। नहीं नहीं देखिए मैं तो ऐसे निगेटिव वर्ड को बिल्कुल यूज़ नहीं करूँगा, बस मैं पॉजिटिव में देखता हूँ कि मोदी जी हैं तो सब कुछ मुमकिन है, बस।
अच्छा तो भाई देश के लिए तो अच्छा बात आप सोच रहे हैं मोदी आपके जीवन में क्या फ़र्क पड़ा है?
बहुत फ़र्क पड़ा है, जैसे कि आज आज हम लोग डिजिटल हो गए हैं, चीज़ें ऑनलाइन हो गई है, हाँ, और कैश में वो लेना देना जो है बहुत ईजी हो चुका है।
जैसे?
और आप मोबाइल में देखो कॉल भी देख रहे हो आप। <laughs> सबसे ज़्यादा अच्छा ये है कि अपन फोर जी फाइव जी में आ चुके हैं, चीज़ें बहुत सिंपल हो गई है और वन टिक में सब चीज़ें अब अवेलेबल हो जाती है और ट्रांसपेरेंसी बढ़ गई है इसकी वजह से। चीज़ों में जो बीच में भ्रष्टाचार होता था वो बंद, <clears throat> बीच की दलाली ख़त्म, ट्रांसपेरेंसी बढ़ गई है, सीधी सी बात है।
अच्छा जो कहते हैं कि एक क्लिक में हम सीधा हितग्राही को पैसा पहुंचाते हैं पहुंचता है?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल संभव, बिल्कुल पहुंचता, हमारे पास भी पहुंच रहा है।
क्या पहुंचा है?
अब महतारी वंदना का पैसा देखो सबके पास पहुंच रहा है।
अच्छा घर में आपके भी आ रहा है।
बिल्कुल सबके यहाँ आ रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, सबके पास पहुंच रहा है और पहुंच ही रहा है सबके पास, कोई ऐसा नहीं बोल सकता। हाँ बिल्कुल, यहाँ तक सरकारी जो नौकर कर रहे हैं उनके यहाँ पास भी आ रहा है। अभी तो ऐसा है फिलहाल, अब आगे क्या होगा तो देखिए अब। हाँ बिल्कुल।
अच्छा और क्या लगता है देश में क्या काम होना चाहिए?
देश में तो सबसे पहले ये है कि नौजवानों के लिए तो काम हो ही रहा है और सुरक्षा की दृष्टि से अगर देखेंगे तो मैं जैसे एक देशभक्त आदमी तो ये सोचता हूँ कि हमारे देश के जो आ, क्या बोलते हैं बॉर्डर है वो एक पर्टिकुलर तरीके से सील होना चाहिए। जो भी बाहर से असामाजिक तत्व आए, आतंकवादी आए, वो बिल्कुल चिन्हित किए जाए और जो देश में ऐसे अराजकता फैलाते हैं, लोगों को बांटते हैं, इन सब चीज़ों पर बिल्कुल रोक लगना चाहिए।
ऐसा नहीं लगता कि बाहरी लोगों से ज़्यादा अंदर के लोगों से खतरा है?
बिल्कुल बिल्कुल, मगर अंदर लोगों को सुधारा जा सकता है। बाहरी लोग तो मतलब उत्पात मचा के भग जाएंगे, उनको बाहर से भी सपोर्ट मिलता है कहीं ना कहीं से, अंदर के लोगों को अंदर से ही सपोर्ट मिलता है।
तो कौन रोक सकता है इसको?
बिल्कुल मोदी जी रोक सकते हैं। हाँ बिल्कुल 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 रुका है।
अच्छा, रोक सकते हैं। दस साल में कुछ रोके?
बाहर बाहर के जितने भी संगठन है, जितने भी आतंकवादी, आज तक देखो देश में आज दस साल हो गया, अंदर में कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। जो भी हो रहा है वो कश्मीर के साइड में ही हो रहा है, अंदरूनी चीज़ों में कुछ नहीं हो रहा है। वो नक्सलाइट वाले होते हैं जो छत्तीसगढ़ में, वो भी धीरे धीरे कवर हो जाएंगे। अभी news में आप पढ़ते बिल्कुल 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 ख़त्म होगा।
मतलब उम्मीद है कि ये भी खत्म हो जाएगा।
बहुत मजबूत बनने वाला है देश और मोदी जी फिर से तीसरी बार आएंगे।
ठीक, तो देखिए मोदी जी तीसरी बार आएंगे की बात कह रहे हैं। कुछ महिलाएं भी जा रही हैं, उनसे भी बातचीत कर लेते हैं। ए, क्या नाम है आपका?
अंजलि जैन।
अच्छा, यहाँ पे वॉक करने, सेहत बना ले थोड़ा।
हाँ, वोटिंग करने भी आए, वोटिंग करने भी आए, हाँ वोटिंग भी कर।
अच्छा, वोटिंग भी कर ले ऐसा करके। तो ये बताइए, अब देश में चुनाव का माहौल है कि किसे प्रधानमंत्री बना रहे हैं?
अभी
आप तय नहीं किए?
नहीं किए।
तो अभी कौन है प्रधानमंत्री?
अभी तो मोदी है।
मोदी है।
मोदी।
तो किसे बनाएंगे अब?
मोदी जी को बनाएंगे।
अच्छा, क्या कारण है?
मोदी जी ने बहुत सारे काम किए हैं अच्छे।
अच्छा, क्या क्या काम किए हैं?
स्वच्छ भारत अभियान और नोट बहुत सारे काम किए हैं।
तो देखिए सबका अपना राय है और सभी के पास हम जा रहे हैं, बता रहे हैं, तो आधार बता रहे हैं और लगातार यही कहा जा रहा है कि इस बार तीसरी बार फिर से जो नरेंद्र मोदी जो है प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। तो हम बार बार ये कह रहे हैं कि हम जनता के बीच जा रहे हैं, समझ रहे हैं कारण क्या है, जनता क्या सोचती है, विकास के मायने क्या समझ रही है। लोग जो है दिखावे की जो है जो बात बिछा दी जाती है दिखावे के लिए कि ये ये किया गया है, तो उनको उसको उस लेवल पर जाके जनता समझ रही है कि नहीं, क्या उनका मुद्दा है, देश के चुनाव में वो क्या आशा रखते हैं कि आने वाला प्रधानमंत्री क्या काम करे। तो इन मुद्दों के साथ हम पब्लिक के बीच जा रहे हैं और समझ रहे हैं कि जो है Lalluram डॉट कॉम के Public Meter के माइलेज में कौन है। तो आज के लिए इतना ही, फिर कभी किसी अन्य जगहों पे अन्य लोगों के साथ आपके बीच आएंगे और आपको बताएंगे आपके देश का नेता प्रधानमंत्री कौन होने वाला है। नमस्कार।